दोस्तों, शारू खान की पेंथर मूवी पर परबास का शांदार स्टेटमेंट आया है, मीडिया से बात करते हुए. परबास कहते हैं, शारू खान और लोकेश कंगराज, अगर पेंथर मूवी रिलीस करते हैं, तो पूरी दुनिया में शारू खान जो रिकॉर्ड में सबसे आगे निकल जाएंगे, और लोकेश कंगराज ऐसी मूवी बनाएंगे, जो के शारू खान के लाइफ का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट होगा. दोस्तों, शारू खान की पेंथर मूवी का हर कोई इंतजार कर रहा है, वहीं बड़े-बड़े ट्रेड पंडितों का कहना है कि अब शारू खान को कोई भी रोक नहीं सकता, और एक बार फिर से 90's का दौर शारू खान को मिल गया है. क्यूंकि जैसे शारू खान की ओल्ड मूवीज एक के पीछे एक सूपर हिट हुई थी, अब फिर से वैसा ही हो रहा है, और शारू खान एक से बढ़कर एक मूवी रिलीस करने वाले है. दोस्तों बताया जा रहा है कि पेंथर की बजट 400 किरोड है, और इसमें बहुत ही बड़े बड़े आक्शन और जंगल बेस कहानी को दर्शाया जाने वाला है, और इसमें शारू खान को विक्रम राठोड वाले अवतार में दिखाया जाएगा, और हर किसी को डंकी के बाद पेंथर का ही इंतजार है, दोस्तों शारू खान इंडिया के पहले अक्टर है, जिन्नोंने एक साल में थोईसी 500 किरोड का कलेक्शन किया है, और ये एक वर्ल्ड रिकॉर्ड माना जा रहा है, जो के आज तक किसी ने नहीं बनाया था, शारू खान ने जो कहानी पथान से श पेंथर मुवी बना रहे हैं, जो के आने वाले समय में और भी बड़े बड़े रिकॉर्ड क्रियेट करेगी, जिसको कोई भी तोड़ नहीं पाएगा, शारू खान पूरी दुनिया के बादशा है, और उन्होंने जो मुवीज बनाई है, वो लोग आज भी देखना पसंद करते हैं, और अब पेंथर भी एक्शन के मामले में सारे रिकॉर्ड तोड़ देगी, दोस्तों प्रबास का साउथ मैं शारू खान को सपोर्ड करता देख आपका क्या कहना है, और अगर शारू खान पेंथर मुवी रिलीस करते हैं, तो कितने किरोड की कलेक्शन आएगी, अपनी राय कमेंट में लाजनी बताना, और अगर आप सार की के सचे फ्रेंड हो, तो हमारे चेनल को सब्सक्राइब कर दो, ताकि आपको शारू खान की अपकमिंग, हर एक मुवी की अपडेट मिलती रहे, धन्यवाद.